ये जो जो सरकार ने जो ये Amendment Act लाया है, इसमें सरकार की असली मंशा क्या है, अंदर की बात क्या है?
सरकार की मंशा तो सरकार ही जाने, लेकिन जो Amendment Act है वो हम waqf विरोधी कह सकते हैं। मिसाल के तौर पे शुरुआत देखिए प्रियम्बल क्या इसकी है, इसमें तिरसठ एडिशन है और थर्टी टू या थर्टी थ्री जो है डिलीशन है, और उसको मोटे तौर पे फोर्टी फोर अमेंडमेंट है। यानी एक बाल्टी में, बर्तन में इतने सुराख कर दिए गए कि अब वो बाल्टी का वजूद ही नहीं रहा। अगर आप अमेंडमेंट के इतिहास में जाएं तो अश्विनी उपाध्याय जी इसके जनक हैं जो Amendment Act को या वो एक्ट को नहीं चाहते हैं, उनको waqf पसंद नहीं है, उनकी अपनी दलील है, उनकी बातों से हम डिसएग्री करते हैं। उनका ये मानना है कि ये Amendment Act नहीं रहा, क्योंकि किसी भी अमेंडमेंट, किसी एक्ट में दस बारह मैक्सिमम इक्कीस संशोधन हो सकते हैं। अगर चौवालीस हो गया तो फिर रहा कहाँ वो? तो सरकार जिन लोगों के कहने से, जिनके उससे बनाया है, तो होमवर्क नहीं है। मिसाल के तौर पे इलाहाबाद का प्रयागराज तो ठीक लगता है, waqf चौदह सौ चालीस वर्ष पहले शाब्दिक वर्ड होता है ठहरना, यानी अल्लाह के नाम पे संपत्ति को अगर दान कर दी गई तो उसका नाम है लुगात, यानी डिक्शनरी अरबी में देखेंगे ठहर जाना, यानी अब उसमें कोई तब्दील और बदलाव नहीं हो सकता। अब सरकार कहती है कि आप इसको उम्मीद पढ़िए। हम इलाहाबाद को तो प्रयागराज पढ़ रहे हैं, लेकिन मुझसे आप कह रहे हैं कि आप इसको उम्मीद पढ़िए। उम्मीद को उन्होंने डिफाइन किया, यूनिफाइड waqf मैनेजमेंट, फिर इफिशियंट, इफेक्टिव और डेवलपमेंट।
ये तो जुमले जैसा
तो इंटरेस्टिंग पार्ट ये जानिए, यहीं से शुरुआत होती है और तमाम उसकी सेंसिटी, यानी हमारी प्राइवेट लैंड का, यानी आपके बाप दादाओं ने अगर धर्मार्थ के लिए दिया है तो सरकार कह रही है कि मैं तय करूंगा कि अब ये इससे अर्जित लैंड से अर्जित जो मालगुजारी है वो इसके लोटा में खर्च होगा कि इसके पूजा सामग्री में तय होगा, ये उसका अधिकार नहीं है। जो कॉन्स्टिट्यूशन के जो प्रीएम्बल हैं, जो माइनॉरिटी, रिलीजियस माइनॉरिटी के लिए जो अधिकार आर्टिकल छब्बीस में दिया है, सबको अधिकार है। तो ये अपने आप में एक विरोधाभास है कि सरकार की मंशा ये रिफ्लेक्ट करती है कि जिसके या जिस तरह से बनाया है, इसमें अगर सरकार वाकई संजीदा है तो स्टेक होल्डर से सजेशन ले। स्टेक होल्डर वही जो waqf से ताल्लुक़ रखता है, उसमें मुतवल्ली हो सकता है, जो उसका यूजर है, जो क्रिएटर है या जो उसके फैसिलिटेटर है, या तमाम वो स्टेक होल्डर आएँ जो समझते हैं कि इसमें एट्रीब्यूट कर सकते हैं। मैं प्रधानमंत्री का तो भाई कायल हूँ, वो तमाम दुनिया की अच्छी चीज़ों को समझते हैं और ज्ञानी पुरुष हैं, तो ऐसे लोगों को ज़रूर जोड़ें कि waqf की कायाकल्प पलटे, लेकिन उसका अस्तित्व ख़तरे में न हो कि आने वाली नस्लें ये समझें कि हम लोग कैसे थे, कि waqf को अब उम्मीद पढ़िए, इलाहाबाद को प्रयागराज पढ़िए, हैं, और आप जो ऐश बाग को कोई स्टेशन का नाम और पढ़िए, जायसी को, जायस को कुछ और पढ़िए, तो ये तो चलेगा।
नहीं वो ठीक है। अच्छा मुझे एक मिनट,
लेकिन waqf में ये समझिए, इसका एक सेंस समझिए कि waqf का इक्वलेंट उम्मीद नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता।
इसी तरह पाँच साल का मुस-, मुसलमान प्रैक्टिस वाले को waqf क्रिएट करने का राइट होगा, waqf यूज़ करने का राइट होगा। मैं आपको एक एग्जांपल बताऊं कि फिल्म इंडस्ट्री में धर्मेंद्र एक बहुत बड़ी शख्सियत हैं। जब उन्होंने दोबारा शादी किया तो उन्होंने का, कागज़ पे उन्होंने islam धर्म कबूल किया। आप नाम भी जानते हो किस नाम से जाने जाते हैं।
नहीं, वो नाम नहीं याद।
तो वो प्रैक्टिस से islam में नहीं है, लेकिन वो एलिजिबल हैं।